Question number 7 Express sin 67 plus cos 25 degree in terms of trigonometric ratio of angle between 0 and 45 degree हमको यहाँ पी यह देखे 67 degree और 75 degree के form में दिया हुआ है बट हमें दिखाना है 0 और 45 degree के बीच में ही यह angles होने चाहिए से ज़्यारा नहीं होने चाहिए तो इसको हम करने के लिए क्या करेंगे इसको करने के लिए हम इनके complementary angles के form में डालेंगे तो यह cos 23 हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा, sin 15 हो जाएगा ऐसे direct भी बन गया, बट मैं करके दिखाता हूं इसको देखिए solution given sin 67 degree plus cos 25 degree equals to, इसको क्या लिए सकते है sin 90 degree minus 23 degree लिख सकते है ठेक, इसको क्या लिखेंगे cos 90 degree minus 50 degree देखिए, 75 के बराबर है यह 67 के बराबर है तो लिखना सही है, अब क्या होता है sin 90 degree minus theta is equal to cos theta तो cos 23 degree अब यह देखिए, 45 के बीच में, 0 सो 45 के बीच बीच नो 23 degree तो यहां हमारा exercise खतम हुआ ठीक है I think कि सारा exercise का एक है question में अच्छे से deal करा है और आप सभी को अच्छे समझ में आया है तो hopefully आप समझ पा रहे होंगे, अगर in case अभी भी कोई doubt आ रहा हो अगर कुछ improvement की आशकता हो आपको लग रहा हो कि अभी और कुछ रह रहा है कि और अच्छे से क्या कमी आ रही है ठीक है, आप उसको बेस जीजग हमारे comment में कीजिए और जिनको भी कोई doubt आ रहा है कि यह question में कोई problem है वो भी comment में या page का link भी given है ठीक है, description में आप वहाँ जाके हमें पूछ सकते हैं सवाब ओके, thank you